स्टूडेंट्स, ये एक बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन आपके सामने दिख रहा है। ये क्वेश्चन हमारे यूट्यूब के एक स्टूडेंट मोहसिन जी ने भेजा हुआ है। बहुत ही बेस्ट क्वेश्चन ये है। इस क्वेश्चन में आप देख सकते हैं किस तरीके से यहाँ पे आपको कैलकुलेशन करना है moment of inertia. ये चार स्फीयर हैं आपके सामने, सॉलिड स्फीयर हैं, ठीक है, और इस axis में moment of inertia निकाल। इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के पहले आपसे बहुत अच्छे से पैरेलल axis थ्योरम आनी चाहिए। तो मैं यहाँ पे पहले आपको पैरेलल axis थ्योरम एक्सप्लेन कर रहा हूँ, फिर इसको सॉल्व करेंगे क्वेश्चन को, ठीक है। तो ये आपके पास कोई भी ऑब्जेक्ट है, ये इस ऑब्जेक्ट का जो है सेंटर ऑफ मास है, और सेंटर ऑफ मास के about moment of inertia I centre of mass है। अब ये कोई दूसरी axis है, इन दोनों axis के बीच की डिस्टेंस है ए, इस axis का नाम है ए बी। तो पैरेलल axis थ्योरम कहती है I A B is equal to I C M plus M A square. इसमें ये जरूरी है ये दोनों axis पैरेलल हों, जो moment of inertia जो सेंटर ऑफ मास से पास थ्रू axis हो वो इसके पैरेलल हो, ठीक है। तो ये आपको समझ में आ गया होगा। चलिए अब अपन सॉल्व करना स्टार्ट कर देते हैं इस क्वेश्चन को। अच्छा, इसमें एक चीज की और आपको जरूरत पड़ेगी जो आपको पता होना चाहिए, moment of inertia of sphere about the axis passing through from its centre. तो ये होता है two by five M R square. चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे चार स्फीयर हैं, वन टू थ्री फोर। तो आप देख सकते हैं ये दोनों आइडेंटिकल हैं, one and two, three and four. तो अपन क्या करेंगे, सिर्फ वन और थ्री का कैलकुलेट करेंगे, फिर उसको डबल कर देंगे, ठीक है। तो देखिए वन का तो सीधा सीधा होगा, वन में जो है axis इसके सेंटर से ही जा रही है, तो two by five M R square. अब अपन सॉल्व करेंगे थ्री का। तो देखिए ध्यान से देखिए, axis ये है। अब आपको इसके पैरेलल एक axis बनानी है जो इसके सेंटर से होके जाए, ये, ये axis. अब यहां पे आपको पैरेलल axis थ्योरम यूज करनी है, तो I is equal to I C M plus M A square. तो आई सी एम तो यही होगा two by five plus M into A, ये डिस्टेंस। तो आप देख सकते हैं ये डिस्टेंस होगी टू आर, तो यहाँ आएगा टू आर का तो हो जाएगा फोर। अब इसका एलसीएम लेंगे तो फोर इंटू फाइव ट्वेंटी, तो हो जाएगा twenty two upon M R square. तो थ्री का आ गया I three, twenty two M R square, I one आ गया टू बाई फाइव, दोनों का सम कर लेते हैं अपन। तो I one plus I three Two by five M R square plus twenty two by five M R square, तो ये आ जाएगा twenty four by five M R square. अब इसका डबल कर देंगे तो टोटल आ जाएगा, तो इसका डबल आप करेंगे अगर तो टोटल आंसर अपना आ गया forty eight upon five M R square. अब यहाँ पे एम की वैल्यू इन्होंने दे रखी है फाइव और आर की वैल्यू वन, तो पुट कर देते हैं यहाँ पे। एम की वैल्यू है फाइव, तो यहाँ फाइव से फाइव कैंसिल, आर की वैल्यू, तो आंसर आ रहा है फोर्टी एट। तो ये आंसर इस क्वेश्चन का हो जाएगा। तो ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है यहाँ पे, ठीक है। तो आपको इसी तरीके के और किसी क्वेश्चन में डाउट हो तो आप हमें भेजें, हम इसका सोल्यूशन आपको भेजेंगे, ठीक है। ओके।